बित्व मंत्री से सुरेश खन्ना जी, लखनों की महापौर स्रीमती सुस्मा खड़कवाल जी, मानिय सांसत से सुदान सुत्रवेदी जी, ब्रिजलाल जी, डॉक्टर दिनेश सरमा जी, मानिय विधायक गर्ण और भारी संख्या में यहाँ पर उपस्तित इस एकता दोड में जिसे हेल के तत्वादान में यहाँ पर आयुजित किया गया है, उपस्तित प्रतिभागी कर्ण, उपस्तित भायो बहनो, राश्तिय एकता के आधार स्थनम्भ भारत माता के महन सपूत, लोपुरुस सरदार बल्ला भाई पटेल जी की आज पावन जयन्ती है, इस आउसर पर उनके प्रति बिनम्बर सरदान जल अर्पित करते वे, उनकी स्मृतियों को मैं नमन करता हूँ, भायो बेनो, हम सब जानते हैं, भुगदान दिया, बलेई उनके कारेकाल के दोरान उन्हेंवा सम्मान तदकाल इन सरकारे न दे पाई हो, लेकिन दोहजार चौदा में, देश के सश्री प्रधानमंत्री से नरेंद्र मोधी जी ने, सर्दार बला भाई पटेल जी के प्रतीस सर्दार सम्मान का वहावब्यक्त करते हुए, भारत के नागरिक उनके प्रतिकृतक्यता ग्यापित कर सके, इस द्रिष्टि से 31 अक्तुवर की तिथी को रास्तिय एकता दिवस के रूप में आयुजित करना प्रारंब किया, इस उसर पर रन फार युनिटी, इस एकता दोड के माध्यम से पुरे देश के नागरिक, जाती मात मज़ाप छेत्र भासा भूल करके, एक साथ रास्तिय एकता के प्रती, सरदार बन्लबाही प्रतेल जी के प्रती कृतग्यता ग्यापित करते हुए, इस एकता दोड में सामिल होते हैं, और आज ये विधानव हवन से लेकर के केडि सिंग बावु स्टेडियम तक ये एकता दोड भारत की एकता रखंडता को सुदिर्ड बनाने के लिए हम सब के दिर्ड प्रतग्य का हिस्सा बन सके, इस दिश से हम सब यहाँ पर उपस्तित हुए हैं, इस उसर पर मुख्यतिती के रूप में आदनी रक्षा मंत्री जी जो स्वयम लखनों के लोग प्रिय सांसद जी सांसद भी है, वे स्वयम यहाँ पर इस एकता दोड मैं सामिल होने के लिए आये हैं, मैं इस उसर पर उत्तरप्रदेश सासन और आप सब की और से उनका धिर्दै से स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं, वैयो बेनों, यह राष्ट के एकता दोड हम सब को पूरे देश के प्रंदर किसी भी प्रकार के बाद से उपर उड़ करके अपनी राष्ट नेशन फर्ष्ट की जो प्रधान मंत्री मोदी जी का अभिहान है, उसके प्रती समर्पन का भाव पैदा करने का एक नया भाव प इस स्वास के साथ मैं HL को धन्यबाद दूँगा, अस्तानी प्रसासन को भी धन्यबाद दूँगा, कि नोंने एक सौट नोटिस पर इतनी बड़ी संख्या में इसमें युवाबी हैं, बच्चे भी हैं, बुजुर्ग भी हैं, और सभी लोगों ने आज जिस भाव के साथ इस एकता दौड के साथ जुड़ करके इस कारिक्रम को सफल बनाने के लिए हैं, मैं उन सब को भी हर्दै से धन्यबाद देते वे, उनका बिनंदन करता हूँ, धन्यबाद जैहिन, धन्यबाद माने मुख्यपंतरी जी, अब आज